स्वात है आप सब्सक्राइब एक निए वीडियो में आज का अपडेट में आपको जंजारपूर जक्षन के पास जो बांध जो बनाए गया है उसका अपडेट आपको देने वाले हैं साथ में यहां पे इलेक्टरिफिकेशन का काम भी हो चुका है वायर का काम भी हो चुका ह है पूरा तयार है यहां पर और यहां से पाच्छिम की तरफ कमला बलान नादी है जो यहां से 500 मिटर दूर है और यह लेंज हो है आपको दर्भांगा की तरफ जा रहा है पिछले वर्ष जो यहां पर काम हुआ था ढ़लाय का काम हुआ था इस रख का इस रख के पाथ जो बांध बनाया गया है उस बांध पर जो है अब जो है टैल्स लगाने का काम चल रहा है हम आपको आगे जाकर दिखाएंगे कि कितना काम हुआ है यहां पर काफी वर्ष जो है यहां पर लगे हुए है कमला बाला जो नदी है उस नदी से लेकर जंजारपूर के जो बासा इस्टेंड है वहां तक इस बांध को बनाये गया है और इसी बांध पर जो है अब टैल्स लगाने का काम चल रहा है अब जो है टैल्स लगाने के बाद इस पर जो मिटी है वो नीचे नहीं गिरेगा सरक पर नहीं आएगा और टैल्स के जड़िये जो है वो दाबा रहेगा सरक से पहले यहां पर जो पहला का सरक था इस पर काफी किचर होता था इसके बाद ढलाए किया गया है बाद में जो ह करने का काम चल रहा है इसके बाद आपको कावला नदी के पास ले जाएंगे और वहां से कि इस जक्षान तक जाएंगे और इस बीच में कहां कहां पर कितना काम हुआ है आपको सभी अपडेट देने की कोशिश करेंगे हुआ है यहां पर गारियों का आपकमण है उ장काफ्य तेज हो चुका है और यह पर जो है आगे कमला नदी है कि और येहिं से लेकर पूर्वी सैट का जो बांध है कमला नादी का जो जाइनगर से लेकर ठेंगा रसेयारी तक जो बांध बनाया गया है उसी बांध में ये बांध जाके मिल जाता है और इसी बांध से सैट में जो है यहां से लेकर वहां तक जो है रिटेर्निंग वाल का निर्मान किया जा रहा है जो आगे जाकर जो है इस तरह पर मेटी नहीं आएगा और मेटी जो है एकी साइड में रहेगा धायेगा नहीं कुछ इस तरह से काम हुआ है यहाँ पर काफी लबा रिटेर्निंग वाल का निर्मान किया जा रहा है जितना लबा यह बांद बनाएं गया है उसी लिंक के जरीये यहाँ पर उसी साइड का यहाँ पर इस रिटेर्निंग वाली sound का निर्मान चल रहा है और यह रास्ता जो है काफी एक किलो मीटर लगभग है सैड में काफी टैल्स रखा गया है पोर्वी सैड से जो है इनका काम सुरू हो चुका है और कमला नादी के पास जाएंगे लगभग सौब मीटर तक जो है काम हो चुका है इनका यह रास्ता जो है इस पर आप भारी वहां जो है नहीं ले जा सकते हैं इनके लिए आपको आईने शुटी से जाना होगा इसके बाद दो तीन साल के बाद जो है बगल में एक नया बीरिज बान रहा है उस पर आप ले जा सकते हैं तो यहां पर काफी दुआ धा तरीके से काम चल रहा है काफी वरकास जो है लगे हुए हैं एक हफते के अंदर जो है यहां पर पूरा काम हो जाएगा पूरी तरह से तैयार हो जाएगा और फिर से मिलते हैं आप से नए वीडियो में नए आपने के साथ वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करके बताए कैसा लगा जाहिन